Hello students, welcome to Magnet Brains. हम आ गए आपका नया पाठ लेकर, नया और गद्य खंड का आखिरी पाठ लेकर। इसके बाद हमारा काव्य खंड शुरू हो जाएगा। तो ये जो हम पाठ पढ़ने जा रहे हैं, एक कुत्ता एक मैना, इस पाठ का नाम है एक कुत्ता एक मैना। ये हजारी प्रसाद द्विवेदी द्विवेदी जी द्वारा रचित पाठ है। ये एक निबंध है कि ये ये रविंद्रनाथ जी की के ऊपर लिखा गया पाठ है कि वो किस तरीके से पशु पक्षियों से प्रेम करते थे, कैसे उनकी जो भावनाएं थी वो हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने इस निबंध में उतारी हैं। तो इसको समझने और पढ़ने के से पहले हम आपको ये बता दें कि ये जो निबंध लिखा है ये भले यादों से निकाला गया है, मगर ये संस्मरण नहीं है। क्यों नहीं है हम पहले आपको बताते हैं, क्योंकि इसका टॉपिक ही ऐसा दिया गया है, एक कुत्ता एक मैना। क्योंकि जहाँ पर वो रविंद्रनाथ टैगोर जी से मिलने जाते हैं, फिर वहाँ वो एक कुत्ते को देखते हैं, फिर उनका देहावसान दिखाते हैं, फिर उसके बाद वो फिर एक मैना को लेकर आते हैं। तो ये चीज़ें जो है एक दूसरे से बांधने की कोशिश की गई हैं, इसलिए ये निबंध विधा में लिखा गया है। तो बहुत ध्यान से इस पाठ को पढ़िएगा और समझिएगा। चलिए शुरू करते हैं। ये पाठ हमसे क्या कहता है, रविन्द्रनाथ टैगोर का स्वास्थ्य अधिक खराब हो गया था। मतलब अब वो जो है बुढ़ापे की तरफ थे और उनका स्वास्थ्य बहुत अधिक खराब था। और कहाँ रहते थे वो? शांति निकेतन में। अतः उन्होंने सोचा कि शांति निकेतन छोड़कर अपने पैतृक मकान की तीसरी मंजिल पर एकांत से विश्राम करें। क्योंकि क्या होता था, शांति निकेतन में बार बार उनसे मिलने के लिए लोग आते थे और उनको बहुत डिस्टर्ब होता था क्योंकि वो आराम नहीं कर पाते थे, क्योंकि दर्शनार्थी उन्हें आराम नहीं करने देते थे। अतः एक दिन जब लेखक ने भी सपरिवार उनके दर्शन करने चाहे, यानी कि लेखक जी भी जब एक दिन उनके पास गए कि चलो हम रविन्द्रनाथ टैगोर जी के दर्शन कर लेते हैं, तो जो है टैगोर जी बहुत ज़्यादा डर गए कि कहीं आपके साथ कोई कुछ दर्शनार्थी तो नहीं है, कि कुछ हमसे मिलने तो नहीं आते। तो रविन्द्रनाथ जी बोले, उनके साथ कहीं दर्शनार्थी भी हैं क्या? उन्होंने सीधे पूछा, क्या दर्शनार्थी आपके साथ में हैं? दर्शनार्थियों के समय कुसमय पर आ टपकने के कारण वे परेशान हो जाते थे। मतलब किसी भी समय चले आते थे कि हमें रविन्द्रनाथ उनसे रविन्द्रनाथ टैगोर जी से मिलना है। तो अब क्या है, अब बुजुर्ग आदमी है, तबीयत नहीं ठीक है, तो वो रेस्ट करेगा ना, हर समय थोड़ी ना सबको एंटरटेन करता रहेगा। तो वो हमेशा ही चले आते थे किसी भी समय पर, तो ये उनको परेशान करता था, अतः भयभीत रहते थे। लेखक जब उनके पास पहुंचे तब वे थोड़े अस्त व्यस्त थे, मतलब थोड़ा सा जैसे उठ के लेटे हों, उठ के बैठे हों, तो जो शरीर के जो कपड़े थे, बाल थे, सब चिड़े अस्त व्यस्त थे। किंतु फिर भी सूर्य की ओर एक टक देख रहे थे। क्या था, वो सूर्य की तरफ एक टक लगाए हुए देखे जा रहे थे, क्योंकि भाई बुजुर्ग व्यक्ति है, थकान है शरीर को, तो वो सूर्य की तरफ देख रहे थे। तभी उनका पालतू कुत्ता वहां आया और पूंछ हिलाने लगा। वह गुरुदेव के हाथ का स्पर्श पाकर मग्न हो गया। मतलब गुरुदेव जी के जो पालतू कुत्ता था वो आया और जो है वो गुरुदेव जी के पास आके पूंछ हिलाने लगा। तो रविन्द्रनाथ जी ने उनके हाथ पर धीरे से हाथ फेर, उसके सर पे हाथ फेर दिया और वो बहुत खुश हो गया, मग्न हो गया कि हाँ मेरे स्वामी मेरे साथ में हैं, और वो बहुत खुश हो गया। गुरुदेव ने कुत्ते को लक्ष्य बनाकर एक कविता लिखी थी जो आरोग्य में छपी। अब वो कुत्ता उनका बहुत प्रिय था। अब रविन्द्रनाथ टैगोर जी तो बहुत ज़्यादा कविताएं लिखते थे, उनकी तो कविताएं गीत बहुत फेमस हैं। तो उन्होंने जो ये लिखा तो ये आरोग्य में छपा, जो उन्होंने अपने कुत्ते को देखकर लिखी थी। उसमें वे कहते हैं कि मेरा कुत्ता मेरा स्पर्श पाकर उमंग से भर जाता है, यानी कि मैं जैसे ही उसको स्पर्श करता हूँ वो बहुत ही खुश हो जाता है। बेजुबान पशु पक्षियों में मनुष्यता के अनुभव की शक्ति होती है, यानी जो ये पशु पक्षी होते हैं ये बोल नहीं सकते, ठीक है, ये बोल नहीं सकते, मतलब हम हमारी भाषा नहीं बोल सकते, बाकी तो अपनी भाषा बोलते ही, मतलब हमारी भाषा नहीं बोल सकते, लेकिन मनुष्यता पहचानने की बहुत अच्छी शक्ति होती है, अर्थात कौन सा मनुष्य अच्छा है कौन सा बुरा है। कभी-कभी आप लोगों ने देखा होगा कि कुत्ता बेवजह ही किसी आदमी, उस आदमी ने कुछ नहीं किया, वो बस दूर से जा रहा है, बस उसको भौंकने लगता है। क्यों? क्योंकि उनकी सेंसेस ऐसे स्ट्रांग होती हैं कि वो समझ जाते हैं कि ये आदमी ठीक नहीं। वे भी मानवीय अच्छे बुरे व्यवहार को महसूस करते हैं। वे भी दीनताएं, स्वामी, स्वामी भक्ति, स्नेह तथा आत्मनिवेदन का भाव प्रकट कर सकते हैं। मतलब कहने का यहाँ है कि पशु पक्षी मनुष्यता के अनुभव की शक्ति रखते हैं, वे भी मानवीय अच्छे बुरे व्यवहार को मनुष्य महसूस करते हैं। अगर आप उनके साथ अच्छा व्यवहार करोगे तो वो तुरंत महसूस कर जाएंगे। अगर आप उनके साथ अच्छा व्यवहार नहीं करेंगे या किसी और के साथ भी अगर अच्छा व्यवहार नहीं करते, मतलब बाय नेचर आप अच्छे व्यक्ति नहीं हैं, तो कुत्ता तुरंत पहचान जाता है इस चीज़ को। वे भी दीनताएं, दी, दीनता, स्वामी, स्वामी भक्ति, यानी कि दीनता, यानी कि किसी को कोई तकलीफ है तो ओ, वो भी उस तकलीफ को महसूस करता था, स्वामी भक्त होता है वो। और आत्मनिवेदन मतलब अपने आप से भी बहुत चीजें प्रकट करता है कुत्ता। वे मनुष्य की संवेदनशीलता, उसके सुख दुख को समझने, समझे किंतु समझा नहीं पाता। वो मनुष्य की हर फीलिंग को समझता है मगर वो समझा नहीं पाता, क्योंकि हमारे अंदर उस बेजुबान जानवर को समझने की शक्ति नहीं होती, मगर उस जानवर के अंदर हमारे स्पर्श, हमारी भावनाओं को समझने की शक्ति पूर्ण रूप से होती है। तो ये कुत्ते के बारे में रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिखा यहाँ पर। लेखक गुरुदेव की सूक्ष्म संवेदनशील एवं मर्मभेदी दृष्टि का आ, पर आश्चर्यचकित है, क्योंकि उन्होंने कुत्ते जैसे जानवर में भी मानवीय विशेषता का अनुभव किया। तो यहाँ पर लेखक जो हमारे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी हैं, वो रविन्द्रनाथ टैगोर जी की सूक्ष्म जो दृष्टि है उसको देखकर बहुत आश्चर्यचकित है कि उन्होंने कुत्ते जैसे एक प्राणी में भी जो है वो संवेदनशीलताएं सब कुछ जो है वो समझ ली कि कुत्ते के अंदर भी इतनी फीलिंग, इतनी संवेदनाएं संवेदनाएं होती हैं। तो ये देखकर बहुत ही आश्चर्यचकित हुए थे हजारी प्रसाद द्विवेदी जी। ये कोई सामान्य घटना नहीं बल्कि विश्व की महा महिमाशाली घटनाओं में से एक मालूम होती है। मतलब आप जानवर क्या है हम समझेंगे, अरे ये तो जानवर है, ये क्या समझेगा, लेकिन अगर जब कोई किसी बात को अच्छे से समझ जाए तो वो उसके लिए बहुत बड़ी घटना होती है। आज अगर हम बेजुबान जानवर की भाषा को समझ जाएं तो ये वाकई में बहुत बड़ी उपलब्धियों में शामिल होती है। उसके बाद जब गुरुदेव का चिता भस्म को आश्रम में लाया गया, अब क्या हुआ, गुरुदेव जी का देहावसान हो गया, उनकी मृत्यु हो गई। कहाँ रह रहे थे वो, तो शांति निकेतन से निकल के भाई अपने घर पैतृक घर में रह रहे थे। अब उनकी चिता को वापस कहाँ लाया गया, शांति निकेतन में। अब उसमें कुत्ता वहां मौजूद था, तो कुत्ता कुत्ता भी उत्तरायण तक गया। यानी उत्तरायण तक का मतलब क्या है, चिता भस्म को जहां जहां रखा जा रहा था उनके साथ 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 चल रहा था। सारे मनुष्यों की भांति कुछ देर तक मौन एवं शांत बैठा रहा। कहते हैं ना, आत्मा की शांति के लिए कुछ देर के लिए मौन रखिए, तो वहां जब मौन रखा गया तो कुत्ता भी उतनी देर मौन यानी कि चुपचाप शांत होके सभी लोगों के साथ वहां पर बैठा हुआ था। ऐसा देखकर लेखक ने आश्चर्य का ठिकाना ही ना रहा। गुरुदेव पशु पक्षियों के प्रति अत्यधिक आत्मीय संबंध रखते थे। तो अब गुरुदेव तो रखते थे संबंध, लेकिन कुत्ता भी इतना ज्यादा उनसे अटैच था, ये देखकर जो है वो बहुत ज्यादा आश्चर्यचकित हो गए। अब क्या कहते हैं लेखक कि गुरुदेव जो है वो बहुत ही पशु पक्षियों के बहुत नजदीक थे, वो बहुत ज्यादा उनसे प्यार करते थे। अतः आश्रम में पशु पक्षियों के बारे में अक्सर बातें करते रहते थे। तो जब भी लेखक जाते थे तो उनके साथ जब बातें करते थे तो पशु पक्षियों का टॉपिक जरूर उठता था उनके बातों के बीच में, क्योंकि वो बातें कर रहे होते थे। एक दिन प्रातः टहलते समय उन्होंने पूछा कि आश्रम में कौवे कहाँ चले गए। तो क्या वो बहुत भाई कौवे आसपास रहते होंगे, तो एक बार ऐसे ही टहल रहे थे कि इतने सारे कौवे कहाँ चले गए, पहले तो यहाँ बहुत कौवे रहते थे, लेकिन कुछ समय बाद एक क्या हुआ, एक सप्ताह बाद सारे कौवे फिर वापस आश्रम आ गए। तो लेखक को समझ आया कि कौवे भी प्रवासी पक्षी हैं। अब कौवे नहीं थे तो वो देख के भाई उन्होंने ये तब्दीली महसूस करी तो तुरंत पूछ लिया कि भाई कौवे कहाँ चले गए, यहाँ तो बहुत कौवे रहते थे। लेकिन एक सप्ताह बाद वो सारे कौवे वापस आ गए। तब लेखक को इस चीज का ज्ञान हुआ कि जो कौवे हैं वे भी प्रवासी पक्षी, प्रवासी पक्षी मतलब समय के अनुसार अपनी जगह को बदलते रहते, जहां उनके अनुकूल मौसम होता है वो वहां पर चले जाते हैं। एक बार लंगड़ी मैना को देखकर वे बोले, यह युद्ध भ्रष्ट है, अतः इसमें करुणा भाव है। मतलब एक बार उन्होंने एक लंगड़ी मैना को देखा कि उस मैना के पैर में चोट लगी थी और वो जब नीचे बैठती थी तो थोड़ा लंगड़ा लंगड़ा के चल रही थी। तो उन्होंने बोला कि ये जो है अपने जो जोड़े से है, कौवा हमें वो जो मैना होती है वो जोड़े से रहती है, यानी कि मेल फीमेल के, यानी कि वो अपने जो जोड़े से है वो बिछड़ गई है, इसलिए करुणा भाव में है, यानी कि वो बहुत ही ज्यादा शोक या दुख में है। उसके बाद उनकी बात सुनकर लेखक के मन में भी मैना के प्रति करुणा भाव उत्पन्न हो गया। जब उन्होंने सोचा कि वो अपने पेयर के साथ बिछड़ गई है तो लेखक को भी बहुत ज्यादा करुणा भाव महसूस हुआ, कैसा, जैसा कि मैना को हो रहा था। हजारी प्रसाद जी के मकान में कुछ छेद थे। तो अब यहाँ पर, अब हजारी प्रसाद जी अभी तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी के बारे में बता रहे थे, अब वो अपने बारे में कहने लगते हैं, अपने घर के मकान के, अपने मकान के बारे में कि उनके घर में भी बहुत जगह जगह पे छेद थे, जिनमें एक मैना का परिवार रहता था। तो वहाँ क्या होता था, एक मैना का परिवार आके, मैना आई, उसने वहाँ पे घोंसला बनाया और वो वहाँ पे आकर रहने लगी, तो पूरा परिवार रहता था। वे पता नहीं कहाँ कहाँ से फटे पुराने कपड़े तथा को दूसरे कूड़ा करकट को ले आती थी। अब जो होता है ना, घोंसला जब बनाते हैं तो उसको अच्छा कंफर्टेबल बनाने के लिए बहुत सी चीज़ें पशु पक्षी वो सॉरी पक्षी ला के उस घोंसले में रखते हैं, बनाते हैं। कुछ भी उन्हें मिल जाए, अब उन्हें अच्छा गंदा तो समझ में नहीं आता, तो वो कहीं से भी कुछ ला के उस घोंसले में रख देती थी। लेखक ने एक बार तो ईंट रख के छेद भी बंद कर दिया। एक बार उन्होंने क्या किया, भाई इतना करकट, इतनी गंदगी फैल रही है, तो उन्होंने उस छेद को बंद करने के लिए ईंट लगा दी कि अब ये छेद बंद हो जाएगा। लेकिन नहीं, जितनी जगह किंतु वे बची हुई जगह में भी अपना निवास बना लेती थी। अब उसके आसपास भी अगर जरा सी जगह बच जाती थी तो वहां पर भी वो आराम से अपना घर बनाकर वहां पर रहने लगती थी। तो पक्षियों को तो जरा सी जगह चाहिए होती है घोंसला बनाने के लिए, वो आराम से उसमें एक बड़ा सा घोंसला बना लेते हैं। लेखक को अनुभव होता है कि वे खुश होकर नाचते हैं, गाते हैं तथा उन्हें देखकर उन पर टीका टिप्पणी करते हैं। मैना परिवार लेखक के घर को खाली स्थान समझता था। अब लेखक को क्या अनुभव होता है जब वो घर बना लेती है, तो लेखक क्या अनुभव करता है कि वे खुश होकर नाच गा रही हैं, अब उनका घर बन गया है तो वो बहुत खुशी होकर नाच रही हैं, गा रही हैं और उन पर देखकर टीका टिप्पणी कर रही हैं, मतलब लो तुमने तो ईंटा रख दिया था लेकिन मैंने तो तब भी घर बना लिया, मतलब होता है ना एक चिढ़ाने वाला कि लो लो ये तुमने ऐसा कर दिया, तो वो चीज भी यहाँ पर थी। तो वहां पर उसको खूब ज्यादा चिढ़ाने वाला काम जो है वो मैना कर रही है, क्योंकि मैना ये समझती थी कि लेखक का घर जो है वो खाली घर है। मैना जो पत्नी थी वो अक्सर कहती कि लेखक को उनके प्राइवेट घर में नहीं आना चाहिए था, मतलब कि जो गवर्नमेंट की तरफ से लिखा मिला था उसमें हमको नहीं आना चाहिए, क्योंकि ये इसमें तो इतना टूटा फूटा है कि हर जगह जो है पक्षी घोंसले बना लेते हैं और इतनी गंदगी होती है। पहले लेखक मैना के प्रति करुणावान नहीं थे, किंतु गुरुदेव की बातें सुनकर उन्हें विश्वास हो गया कि मैना वास्तव में अपने साथी से बिछुड़ गई है तथा एक वियोगिनी का जीवन जी रही है। तो यहाँ पे फिर ही अभी रविन्द्रनाथ टैगोर जी के पास में आ गए जब वो वक्तव्य चल रहा था, जब लंगड़ी मैना मिली थी।
तो अब वो क्या बोलते हैं कि पहले तो उन्हें ऐसा नहीं लगा कि भाई वो मैना है, चोट खा गई हुई, लेकिन जब वो मैना को ध्यान से देखते हैं तो समझ में आता है कि मैना वाकई अपने साथी से बिछुड़ गई थी, बिछुड़ गई थी, जिसकी वजह से वो बहुत ही ज़्यादा परेशान थी। और उसकी इस कंडीशन को देखकर हजारी प्रसाद द्विवेदी जी को भी बहुत दुख होता है, बहुत ही करुणामय महसूस होता है। अब लेखक कहते हैं गुरुदेव ने मैना पर भी एक कविता लिखी थी, जैसे उन्होंने कुत्ते पे कविता लिखी थी वैसे ही उन्होंने मैना पर भी एक कविता लिखी थी। उस कविता का भाव है कि यह मैना अपने दल से अलग क्यों है, यह अकेले ही लंगड़ाकर घूम रही है। तो अब उन्होंने तो वो कविता बंगाली भाषा में, रविंद्रनाथ टैगोर जी बंगाली भाषा में लिखते थे, तो ये यहाँ पर अनुवाद करके आपके सामने रखा गया है। तो भाव क्या है, मतलब उसके अंदर की जो फीलिंग है वो क्या है वो बता रहे। तो मैना अपने दल से अलग क्यों है, मैना जो है अपने परिवार से, अपने साथी से अलग क्यों है, लंगड़ाकर क्यों घूम रही है, लंगड़ी लंगड़ी क्यों घूम रही है। वह कीड़ों का शिकार करती है, वह लेखक से बिल्कुल भयभीत नहीं है। मतलब लेखक कौन, रविंद्रनाथ टैगोर, उनके पास आती है, उनके साथ में बैठती है, वो डरती नहीं है लेखक से। और उन्हीं के पास आए हुए कीड़ों को आराम से, मतलब बगीचे में अगर बैठे हैं तो आगे कुछ आसपास जो कीड़े हैं वो उनके पास आकर वहां पे वो खा भी रही है और आराम से लेखक के पास बैठी भी है। पता नहीं यह अपने समाज से अलग क्यों रहती, सारी मैनाएं नाचती कूदती किंतु यह शोकाकुल क्यों है। तो बोलते हैं कि सारी मैना तो नाच कूद रही हैं और अपने झुंड में आराम से रह रही, मगर ये अकेली अलग इतनी दुखी क्यों है, पता नहीं कि इसे क्या पीड़ा है। अब मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि उसे क्या तकलीफ है। किसने इसे चोट पहुंचाई, ना तो इसे किसी पर कोई अभियोग है, ना जीवन से विरक्ति और ना आंख में जलन है। मतलब पता नहीं इसको किसने इतनी ज्यादा चोट पहुंचाई है, जिसने भी पहुंचाई हो, मगर मैना बिल्कुल भी उससे रुष्ट नहीं है और ना ही जीवन से दुखी है कि मुझे ऐसा जीवन क्यों मिला हुआ है। उसे जो मिला है वो उससे संतुष्ट है। ना जाने कौन सी गांठ इसके हृदय में पड़ी। गुरुदेव की इस कविता को पढ़ने के बाद लेखक के मन में भी मैना की करुणा मूर्ति अंकित हो गई। मतलब अब वो बोलते हैं कि मैना के मन में ऐसी गांठ क्या पड़ी है कि वो बाहर की मैनाओं की तरह नाचती कूदती बोलती क्यों नहीं है, शांत सी रहती है। तो जब ये कविता रविन्द्रनाथ टैगोर द्वारा लिखी हुई जब हजारी प्रसाद द्विवेदी ने पढ़ी तो उनके मन में जो है कोयल के लिए बहुत ज्यादा सद्भावना पैदा हो गई कि एक पक्षी के लिए भी इतनी बढ़िया कविता उन्होंने लिखी। लेखक आश्चर्यचकित हैं गुरुदेव मैना के मर्म मर्म स्थल अर्थात दुख तक पहुंचे कैसे। उसी शाम मैना के उड़ जाने से कवि गुरुदेव जो हैं वो बहुत दुखी भी हो जाते हैं। लेखक बहुत परेशान थे, ये समझना चाहते थे कि उसके दिल तक लेखक जो है वो पहुंचा कैसा, मतलब मैना की जो ये तकलीफ है इस तक रविन्द्रनाथ टैगोर जी पहुंचे कैसे, कैसे समझ पाए कि उसको ऐसी तकलीफ है।
क्योंकि वो हमेशा पास रहती थी। फिर उसी शाम वो जब थोड़ा सही हो गई तो वो उड़ गई और उसके उड़ जाने से जो रविन्द्रनाथ टैगोर जी हैं वो बहुत दुखी हुए। तो यहाँ पर एक कुत्ता और मैना, रविन्द्रनाथ टैगोर जी के जीवन में दो ऐसे पक्षी, पशु और पक्षी आए आए तो बहुत, लेकिन उन्होंने जो कविताएं लिखी उस पर हजारी प्रसाद जी ने जो एक निबंध प्रस्तुत किया वो हमने आपके सामने प्रस्तुत किया और आपको पूरा समझाया। ये एक दो अलग-अलग जानवरों के ऊपर है, लेकिन ये एक चीज की तरफ हमें बहुत ज़्यादा प्रेरणा देती है कि हमें हमेशा पशु पक्षियों की फीलिंग्स को समझना चाहिए, क्योंकि वो सबसे अच्छे मित्र होते हैं हमारे। वो अच्छे और बुरे का जो है वो मनुष्यों से कहीं ज़्यादा समझ रखते हैं। इसलिए मनुष्य जो है पशुओं को हमेशा प्यार करिए, उन्हें किसी भी तरह का नुकसान कभी मत पहुंचाइए। तो इस तरीके से ये पार्ट मैंने आपको पूरा समझाया कि ये हमारा पार्ट हमसे क्या कह रहा है, हमें क्या समझाने की कोशिश कर रहा है। रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में बताया, उनके कुत्ते के बारे में, उनके मैना के बारे में। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने अपने घर का भी एक चित्रण प्रस्तुत किया। तो ये पार्ट हमने आपको पूरा समझा दिया है। अब इसके प्रश्न उत्तर समझाने के लिए हमारे Next Video का वेट करिए, हम थोड़ी देर में आपके सामने लेकर उपस्थित होते हैं। Thank you, bye.